नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है तीन जनवरी, दिन बुधवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। प्रारंभिक और माध्यमिक स्कूलों में अब रोज इतने घंटे पढ़ाई अनिवार्य। जातीय गणना के मामले पर बिहार सरकार को सुप्रीम कोर्ट का आदेश। कलाकारों के लिए जॉब पॉलिसी ला रही नीतीश सरकार। बिहार के अलग अलग हिस्सों में कोहरे को लेकर Yello alert जारी। भारत और साउथ अफ्रीका के बीच आज खेला जाएगा दूसरा टेस्ट मैच। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने PCS परीक्षा 2024 के लिए आवेदन किया शुरू। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने सम्मिलित राज्य प्रवर सेवा परीक्षा 2024 के लिए 220 पदों के लिए आवेदन की प्रक्रिया शुरू कर दी है। ऐसे में वो लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वो ऑफिशियल वेबसाइट uppsc.up.nic.in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख उनतीस जनवरी 2024 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार को किसी भी विषय में किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक की डिग्री पास होना अनिवार्य है और साथ ही उनकी उम्र 21 से 40 वर्ष के बीच होनी चाहिए। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए एक बार जारी किए गए नोटिफिकेशन को जरूर देख लें। प्रारंभिक और माध्यमिक स्कूलों में अब रोज इतने घंटे पढ़ाई अनिवार्य। National curriculum framework school education 2023 के तहत एक वर्ष में 220 दिन स्कूल का संचालन अनिवार्य होगा। वहीं प्रारंभिक कक्षाओं में 7.15 घंटे तो माध्यमिक कक्षाओं में 8.35 घंटे की पढ़ाई अनिवार्य है। जिले के डायट, पीटीईसी, सीटीई समेत अन्य ट्रेनिंग संस्थानों में शिक्षकों को अब नए फ्रेमवर्क की जानकारी दी जाएगी ताकि इसका असर स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों को मिल सके। साथ ही शिक्षकों के जरिए ये जानकारी अभिभावकों तक भी पहुंचाई जाएगी। बता दें कि primary से लेकर प्लस टू स्तर के विद्यालयों में दो घंटे के बीच छात्रों को तैयार होने के लिए कम से कम पाँच मिनट का समय रखा गया है। इस संबंध में बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा राज्य के सभी डीएम को निर्देश जारी करते हुए इसकी जानकारी सभी डीईओ को देने की बात कही गई है। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे Trimohini Sangam के बारे में। Trimohini Sangam Bihar राज्य के katihar जिला के कटरिया गांव के निकट स्थित नदियों का संगम है। यहाँ प्रमुख रूप से कोसी का गंगा में मिलन होता है, जिसके साथ ही कलबलिया नदी की एक छोटी धारा की उत्पत्ति होती है। Trimohini Sangam भारत की सबसे बड़ी उत्तरवाहिनी गंगा का संगम है। यहाँ करीब 14 किलोमीटर की लंबाई में उत्तरवाहिनी गंगा बहती है। इस कारण भी संगम स्थल की धार्मिक महत्ता है। हर वर्ष माघी पूर्णिमा के अवसर पर लाखों की भीड़ यहाँ गंगा स्नान को उमड़ती है। भारतीय परंपरा में गंगा स्नान को पापनाशक माना जाता है। 12 फरवरी वर्ष उन्नीस में महात्मा गांधी के अस्थि कलश जिन बारह तटों पर विसर्जित किए गए थे, Trimohini Sangam भी उनमें से एक है। उत्तरवाहिनी गंगा का अंतिम छोर होने के कारण यहाँ स्नान करने के लिए श्रद्धालुओं की भारी भीड़ उमड़ती है। मुनि वशिष्ठ के यहाँ तपस्या करने की किंवदंती से भी संगम तट के प्रति लोगों की आस्था है। मुंडन सहित सनातन धर्म के अन्य संस्कारों के लिए भी हजारों लोग यहाँ पहुँचते हैं। मानता है कि संगम तट पर अंतिम संस्कार से मृतक की आत्मा को मोक्ष की प्राप्ति होती है। गंगा की कलकल कर बहती धारा तथा कोशी नदी के मटमैले पानी के मिलन का स्थान लोगों का मन मोह लेता है। भवन निर्माण से जुड़े कामगारों का आधार सत्यापन शुरू। बिहार सरकार के श्रम संसाधन विभाग के द्वारा राज्य के भवन निर्माण से जुड़े कामगारों का आधार सत्यापन शुरू कर दिया गया है। बता दें कि आधार सत्यापन से राज्य के उन नकली कामगारों की पहचान हो पाएगी जो किसी और का आधार देकर अपना निबंधन कराकर सरकार की योजनाओं का लाभ उठा रहे हैं। मालूम हो कि विभागीय अधिकारियों के अनुसार कामगारों का निबंधन बिहार भवन संनिर्माण कर्मकार कल्याण बोर्ड के तहत हुआ है। आधार सत्यापन के बाद इस योजना के योग्य लाभार्थियों को ही सरकारी योजना का लाभ मिलेगा। कोई अपात्र कामगार योजना का लाभ नहीं ले सकेंगे। बता दें कि आधार सत्यापन में हर लाभार्थी के चेहरे और अंगूठे का मिलान होगा कि वह आधार से मिल रहा है या नहीं। ऐसा नहीं होने पर संबंधित कामगारों का निबंधन रद्द कर दिया जाएगा। वैसे निर्माण कामगार जिनकी उम्र 18 वर्ष से 60 वर्ष के बीच हो, वो अपना निबंधन करा सकते हैं। जातीय गणना के मामले पर बिहार सरकार को सुप्रीम कोर्ट का आदेश। बिहार में हुए जातीय गणना के मामले से संबंधित याचिका पर सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट के द्वारा फिलहाल नीतीश सरकार को राहत दे दी गई है। बता दें कि सुप्रीम कोर्ट की ओर से कहा गया कि केस को बगैर सुने रोक लगाना उचित नहीं है। कोर्ट ने कहा कि केस सुनेंगे तभी कोई आदेश देंगे, टुकड़े में आदेश नहीं दे सकते। ऐसे में अब सुप्रीम कोर्ट के द्वारा इस मामले पर अगली सुनवाई उनतीस जनवरी दो हज़ार चौबीस को की जाएगी। बता दें कि सुनवाई के दौरान कोर्ट की ओर से बिहार सरकार के सार्वजनिक डोमेन में डाले गए आंकड़े के विभाजन की सीमा पर सवाल उठाए गए, जिस पर याचिकाकर्ता के वकील के द्वारा कोर्ट को बताया गया कि सर्वे का डेटा प्रकाशित हो चुका है, उस आधार पर आरक्षण का दायरा 50 फीसदी से बढ़ाकर पचहत्तर फीसदी कर दिया गया है। बता दें कि सुनवाई के दौरान कोर्ट की ओर से बिहार सरकार के सार्वजनिक डोमेन में डाले गए आंकड़े के विभाजन की सीमा पर सवाल उठाए गए, जिस पर याचिकाकर्ता के वकील के द्वारा कोर्ट को बताया गया कि सर्वे का डेटा प्रकाशित हो चुका है, उस आधार पर आरक्षण का दायरा 50 फीसदी से बढ़ाकर पचहत्तर फीसदी कर दिया गया है, जिसको patna हाईकोर्ट में चुनौती दी गई है। BPSC से चयनित शिक्षकों को वेतन के लिए भरना होगा गूगल सीट। बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा राज्य के वैसे शिक्षक जिनका चयन बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित की गई पहले चरण की शिक्षक नियुक्ति परीक्षा से हुई है और अब तक उन्हें पहले यानी नवंबर महीने की सैलरी नहीं मिली है, जबकि वो अपना योगदान कर चुके हैं और अपनी ड्यूटी भी कर रहे हैं। उन शिक्षकों को लेकर निर्देश दिया गया है। दरअसल इन शिक्षकों को सैलरी इसलिए नहीं मिल पाई है क्योंकि इनके द्वारा विभाग को अपनी जानकारी उपलब्ध नहीं कराई गई है, जिस वजह से अब विभाग के द्वारा इन शिक्षकों से इनका विवरण मांगा गया है। विभाग के द्वारा माध्यमिक शिक्षक निदेशक के माध्यम से कहा गया है कि जिन अध्यापकों के द्वारा विज्ञापन संख्या छब्बीस बटा दो के तहत अपने आवंटित विद्यालय में योगदान कर लिया गया है और अभी तक उनका नवंबर 2023 का वेतन का भुगतान नहीं हुआ है। वैसे अध्यापकों को सूचित किया जाता है कि वे शिक्षा विभाग के गूगल सीट के लिंक जो हमारे स्क्रीन पर दिखाया जा रहा है उस पर अपना विवरण दो दिनों के अंदर अपलोड कर दे। कलाकारों के लिए जॉब पॉलिसी ला रही नीतीश सरकार। Bihar में बहुत जल्द ही मेडल लाओ नौकरी पाओ के तर्ज पर राष्ट्रीय पुरस्कार पाने वाले Bihar के कलाकारों को अवार्ड लाओ नौकरी पाओ की नीति लागू कर सीधे सरकारी नौकरी दी जाएगी। दरअसल Bihar सरकार के द्वारा कलाकारों के लिए भी जॉब पॉलिसी लाई जाने वाली है, जिसके तहत राष्ट्रीय पुरस्कार लाने वाले खिलाड़ियों की तर्ज पर कला संस्कृति के क्षेत्र में भी राष्ट्रीय स्तर पर राज्य का नाम रोशन करने वाले कलाकारों की सीधी भर्ती की जाएगी। इस बारे में कला संस्कृति मंत्री जितेंद्र कुमार राय के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है। गौरतलब है कि राज्य के खिलाड़ियों को नेशनल टाइटल जीतने पर राज्य सरकार की सेवा में बतौर अधिकारी नियुक्ति दी जा रही है। कला संस्कृति एवं युवा विभाग के खेल निदेशालय द्वारा इसे संयोजित किया जा रहा है। विभाग के द्वारा इसकी पूरी जवाबदेही संस्कृत निदेशालय के जिम्मे करने वाली है। Bihar में बिजली के अधिक इस्तेमाल पर खुद बढ़ जाएगा लोड। 2024-25 के लिए नई बिजली दर की मांग करते हुए Bihar की बिजली आपूर्ति कंपनियों के द्वारा Bihar विद्युत विनियामक आयोग में याचिका दायर की गई है, जिसमें कृषि उपभोक्ताओं के लिए फसल कटाई के मौसम के हिसाब से बिलिंग ढांचा तैयार करने का प्रस्ताव भी दिया गया है। इसके तहत किसानों को मासिक नहीं बल्कि साल में चार बार मार्च, मई, अगस्त और दिसंबर महीने में बिजली बिल दिया जाएगा। इसके अलावा घरेलू पर्यटन को बढ़ावा दिया जा सके, इसके लिए होम स्टेट प्रतिष्ठानों में बिजली की खपत को घरेलू श्रेणी में शामिल करने का भी प्रस्ताव दिया गया है। बता दें कि याचिका के अनुसार यदि किसी उपभोक्ता की बिजली की मांग लगातार तीन महीनों तक उसकी वास्तविक अनुबंधित मांग यानी कि निश्चित भार से 105 प्रतिशत से अधिक हो जाती है तो उसका बिजली भार खुद ब खुद पिछले तीन महीनों की औसत मांग के अनुसार बढ़ जाएगा। वहीं सरकारी संस्थानों से बिलिंग राशि समय पर प्राप्त करने के लिए बिल जारी होने के तीस दिन के अंदर भुगतान करने पर सरकारी संस्थानों को डेढ़ प्रतिशत छूट का लाभ दिए जाने का भी प्रस्ताव दिया गया है। Bihar शिक्षा विभाग ने परीक्षाओं को लेकर लिया बड़ा फैसला। Bihar की शिक्षा व्यवस्था में सुधार आ सके इसके लिए लगातार कोशिश की जा रही है। इसी कड़ी में मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार अब राज्य के सभी प्रारंभिक एवं माध्यमिक विद्यालयों में पढ़ाई और परीक्षा का अंदाज बदला जाने वाला है, जिसके तहत विद्यालयों में हाई स्कूल की परीक्षा के साथ सेंटअप, वार्षिक और मासिक परीक्षा के दौरान अब पढ़ाई बंद नहीं होगी। इसी तरह नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तय प्रावधान के अनुसार कक्षा दसवीं और बारहवीं के लिए बोर्ड परीक्षाएं साल में दो बार आयोजित की जाएंगी, जबकि कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट में छात्रों को परीक्षा के लिए दिए जाने वाले विकल्पों की संख्या को कम किया जाएगा। इसमें छात्रों को पांच से छह विषयों को चुनने का विकल्प मिलेगा। वहीं अब मासिक परीक्षा भी अनिवार्य होगी।
गोबरधन इकाई स्थापना से मिल रहा ये लाभ। स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण लोहिया स्वच्छ बिहार अभियान के तहत राज्य में गोबरधन इकाई स्थापना से राज्य के गांवों में ठोस और तरल अपशिष्ट प्रबंधन लगाया गया है। बता दें कि इस गोबरधन इकाई की मदद से बायोगैस बनाया जा रहा। वहीं अब तक लोहिया स्वच्छ बिहार अभियान के तहत राज्य में चौदह गोबरधन इकाइयों की स्थापना की जा चुकी है, जहां गोबर और कृषि अपशिष्ट से घरेलू गैस और जैविक खाद बनाए जा रहे हैं और उसे पाइपलाइन के माध्यम से निकटवर्ती घरों में पहुंचाने का काम किया जा रहा है, जिसके इस्तेमाल से घरों में भोजन बनाया जा रहा। बता दें कि nalanda जिला के कस्तूरबा बालिका आवासीय विद्यालय में भी घरेलू गैस से ही भोजन तैयार किया जा रहा है। इसके अलावा गोपालगंज के जवाहर नवोदय विद्यालय में भी बायोगैस के इस्तेमाल से ही भोजन तैयार किया जा रहा। ग्रामीण इलाकों में स्वच्छता के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए बिहार सरकार के द्वारा लगातार इस अभियान को चलाया जा रहा है। इससे जुड़ी विस्तृत जानकारी के लिए लोहिया स्वच्छ बिहार अभियान के website H T T P S colon slash slash L S B A dot B I H dot N I C dot in पर विजिट करें। बांका के भदरिया पुरातात्विक स्थल में उत्खनन शुरू। बिहार के बांका के भदरिया पुरातात्विक स्थल में बिहार विरासत विकास समिति एवं पुरातत्व निदेशालय के द्वारा उत्खनन निदेशक डॉक्टर अरुण कुमार के नेतृत्व में भूमि पूजन कर उत्खनन कार्य शुरू करते हुए नदी के भूगर्भ में छिपे संभावित पुरातात्विक अवशेष स्थल दस स्ट्रेच को चिन्हित कर लोहा एवं लकड़ी के कील से सुरक्षित कर लिया गया है। बता दें कि इस स्थान पर शुरुआती खुदाई में ही प्राचीन ईंट के टुकड़े और मृदु भांड के ठीकरे व पत्थर के छोटे छोटे टुकड़े के अवशेष प्राप्त किए गए हैं, जिसे संग्रहित कर लिया गया है। मालूम हो कि बिहार विरासत विकास समिति के द्वारा जांच में लगभग ढाई हजार वर्ष पूर्व पुरातात्विक अवशेष होने का संकेत मिला, जिसके बाद इस जगह को सुरक्षित रखने के लिए 12 दिसंबर 2020 को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा भदरिया आकर पुरातात्विक स्थल का निरीक्षण किया गया और नदी में रिंग बांध बनाने के लिए जल संसाधन विभाग को आदेश दिया गया। 28 जनवरी को होगी मद्य निषेध की एसआई भर्ती परीक्षा। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में शामिल हैं जो बिहार दारोगा भर्ती मद्य निषेध परीक्षा में शामिल होने वाले हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग के द्वारा बिहार दरोगा भर्ती मद्य निषेध परीक्षा के लिए तिथि जारी कर दी गई है, जिसके तहत यह परीक्षा 28 जनवरी 2024 को आयोजित की जाएगी। बता दें कि यह परीक्षा एक पाली में सुबह ग्यारह बजे से दोपहर एक बजे तक आयोजित होगी। वहीं इस परीक्षा में शामिल होने के लिए एडमिट कार्ड ग्यारह जनवरी दो हज़ार चौबीस को जारी किया जाएगा, जिसे अभ्यर्थी आयोग की आधिकारिक website B P S S C dot B I H dot N I C dot in पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। वहीं वहीं इसके अलावा आयोग के द्वारा यह भी स्पष्ट कर दिया गया है कि यदि ई प्रवेश पत्र पर फोटो स्पष्ट नहीं है या उपलब्ध नहीं है तो ऐसे स्थिति में अभ्यर्थी परीक्षा स्थल पर अपने साथ आवेदन पत्र के समरूप दो फोटोग्राफ जो दो माह के भीतर खींचा हुआ हो लेकर जाएंगे।
Bihar के अलग अलग हिस्सों में कोहरे को लेकर Yello alert जारी। Bihar में लोगों को कनकनी का एहसास होने लगा है। हालांकि Bihar के कुछ हिस्सों में दिन में धूप निकलने से लोगों को थोड़ी राहत मिली है। बता दें कि आईएमडी Bihar के द्वारा जारी किए गए पूर्वानुमान के अनुसार आज यानी कि तीन जनवरी को राज्य के उत्तर पश्चिमी भाग, पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, गोपालगंज, सिवान और उत्तर मध्य में sitamarhi, sheohar, मधुबनी, दरभंगा, muzaffarpur एवं उत्तर पूर्व भाग में सुपौल, अररिया, kishanganj, madhepura, सहरसा और पूर्णिया के एक या दो स्थानों में घना कोहरा छाए रहने की संभावना है। इन स्थानों को लेकर आईएमडी की ओर से Yello alert जारी किया गया है। वहीं राज्य के शेष जिलों में सुबह के समय हल्के से मध्यम स्तर का कुहासा छाए रहने की संभावना है और इनको लेकर ग्रीन अलर्ट जारी किया गया है। बता दें कि मौसम विभाग के अनुसार अड़तालीस घंटों के दौरान patna सहित अधिसंख्य भागों के अधिकतम तापमान में दो से चार डिग्री की वृद्धि व तीन दिनों बाद न्यूनतम तापमान में वृद्धि होने से ठंड का प्रभाव कम रहने की संभावना है। एनओयू को मिला नैक से सी ग्रेड। Bihar में स्थित nalanda ओपन यूनिवर्सिटी यानी कि एनओयू को वर्ष 2017-22 के मूल्यांकन पर नैक एक्रेडिटेशन में सी ग्रेड की प्राप्ति हुई है। बता दें कि इन पांच वर्षों में यूनिवर्सिटी में सात मानकों पर किए गए कार्य के आकलन के आधार पर यह ग्रेड दिया गया है। एनओयू को कुल चार सीजीपीए में एक दशमलव आठ छह सीजीपीए प्राप्त हुआ है। इस बात की जानकारी खुद एनओयू के कुलपति प्रोफेसर केसी सिन्हा के द्वारा दी गई है। उन्होंने कहा कि नए कैंपस को patna के कैंपस की तुलना में कैंपस को patna के कैंपस की तुलना में बेहतर ग्रेड मिला है। वहीं सबसे कम अंक रिसर्च में मिला है। बता दें कुलपति के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार एनओयू को शिक्षण सीखना एवं मूल्यांकन के लिए दो दशमलव सात एक अंक प्राप्त हुए हैं। वहीं इसके अलावा पाठ्य चर्चा के पहलू के लिए एक दशमलव चार सात, अनुसंधान नवाचार व विस्तार में शून्य दशमलव सात एक, बुनियादी ढांचा व सीखने के साधन में दो दशमलव एक पाँच, छात्र सहायता व प्रगति में दो दशमलव चार छह, सशक्त नेतृत्व व प्रबंधन में एक दशमलव चार छह और संस्थागत मूल्य व सर्वोत्तम प्रथाएं में दो दशमलव एक तीन सीजीपीए अंक प्राप्त हुआ है। जनवरी माह में मत्स्य पालकों द्वारा ध्यान देने योग्य महत्वपूर्ण बातें। Bihar सरकार के पशु एवं मत्स्य संसाधन विभाग के द्वारा मत्स्य पालकों के ध्यान देने योग्य महत्वपूर्ण बातों के बारे में जानकारी दी गई है, जिसके तहत औसत तापमान 15 डिग्री सेल्सियस से कम होने पर यदि मछली पूरक आहार ग्रहण नहीं करती है तो पूरक आहार का प्रयोग बंद कर दे। ठंड के मौसम में प्राकृतिक आहार की उपलब्धता तालाब में बनाने हेतु प्रति एकड़ प्रत्येक 10 से 15 दिनों के अंतराल पर 15 किलोग्राम चूना, 15 kilogram single super phosphate, 15 kilogram mineral mixture एवं 50 किलोग्राम सरसों या राई की खल्ली घोलकर तालाब में छिड़काव करना चाहिए। प्रजनक मछली को और गुल्स के संक्रमण से बचाने हेतु आवश्यकता अनुसार 80 से 100 एमएल प्रति एकड़ की दर से बुटॉक्स या क्लीनर या टिनिक्स का छिड़काव दिन में 10 बजे पूर्वाह्न से 2 बजे अपराह्न के बीच करें। ठंड के मौसम में मछलियों को पैरासाइटिक संक्रमण एवं फफूंद से होने वाली संक्रमण से बचाने हेतु 40 से 50 किलोग्राम प्रति एकड़ की दर से नमक का घोल बनाकर छिड़काव करें या वीकेसी 80 दवा एक लीटर प्रति एकड़ की दर से घोलकर छिड़काव करें। ठंड के मौसम में कार्प मछली वाली तालाब में न्यूनतम पानी का स्तर पाँच से छह फीट एवं पंगेसियस मछली वाली तालाब के न्यूनतम पानी का स्तर आठ से दस फीट बनाए रखें। तापमान अधिक गिरने एवं कोहरा छाने की स्थिति में तालाब में किसी तरह की क्रियाकलाप न करें।
रामलला के दर्शन के लिए जाना चाहते हैं अयोध्या तो अपना ये तरीका। 22 जनवरी को अयोध्या में भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है। ऐसे में अगर आप भी श्री राम के दर्शन के लिए अयोध्या जाना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यदि आप अयोध्या पहुंच रहे हैं तो रेलवे स्टेशन से राम मंदिर मात्र पांच किलोमीटर की यात्रा कर पहुंच जाएंगे। वहीं इसके अलावा लखनऊ, दिल्ली समेत अनेक प्रमुख शहरों से सीधी बस सेवा के जरिए भी अयोध्या पहुंचा जा सकता है। वहीं अगर आप हवाई मार्ग से अयोध्या पहुंच रहे हैं तो मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम एयरपोर्ट से राम मंदिर की दूरी दस किलोमीटर है। बता दें कि मंदिर में रामलला के दर्शन तीस फुट दूरी से हो सकेंगे। श्रद्धालु पूरब दिशा से दर्शन के लिए प्रवेश करेंगे। रामलला के दर्शन कर वह बाएं घूमेंगे और पीएफसी भवन से सामान लेकर बाहर निकल जाएंगे। लेकिन कुबेर टीला के पास जाने के लिए श्रद्धालुओं के पास अनुमति पत्र होना अनिवार्य है। वहीं श्रद्धालुओं को प्रसाद दर्शन के करने के बाद लौटते समय दर्शन मार्ग के पास परकोटा से मिलेगा। सीएम नीतीश के एनडीए में जाने और इंडिया गठबंधन के संयोजक बनाने पर जेडीयू का जवाब। इन दिनों Bihar के सियासी गलियारों में चर्चाओं का माहौल तेज है। एक तरफ जहां नीतीश कुमार के एनडीए में शामिल होने की बातें की जा रही, तो वहीं दूसरी ओर नीतीश कुमार को इंडिया गठबंधन का संयोजक बनाए जाने की बात की जा रही है। ऐसे में अब इन चर्चाओं पर मंत्री संजय झा के द्वारा मीडिया से बातचीत करते हुए अपनी प्रतिक्रिया दी गई है। उन्होंने कहा कि जेडीयू का एनडीए में वापसी करने का कोई प्लान नहीं है। इंडिया गठबंधन मजबूत है और आगे भी रहेगा। वहीं अगर बात Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को इंडिया गठबंधन का संयोजक बनाए जाने की है तो इस बारे में कोई जानकारी नहीं है। वहीं इनके अलावा केसी त्यागी के द्वारा भी सीएम नीतीश को संयोजक बनाए जाने वाले सवाल पर जवाब देते हुए कहा कि उन्हें कोई जानकारी नहीं है। लवकुश रथ यात्रा अयोध्या के लिए रवाना, भाजपा प्रदेश अध्यक्ष ने कहा। ये बीते दिन बीजेपी के द्वारा patna स्थित भाजपा कार्यालय से लवकुश रथ यात्रा अयोध्या के लिए निकल चुकी है। इस यात्रा के दौरान Bihar भाजपा के नेता कई जिलों में जाएंगे और फिर अंत में 22 जनवरी को अयोध्या पहुंचेंगे। वहीं बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा इस दौरान इस रथ यात्रा को लेकर कहा गया कि मंदिर निर्माण में सभी की अहम भूमिका है। Bihar से लवकुश समाज भी प्रभु श्रीराम के दर्शन के लिए निकल चुका है। सभी को अयोध्या जाकर श्रीराम के दर्शन करने चाहिए। उन्होंने कहा कि विश्व हिंदू परिषद और श्रीराम मंदिर निर्माण ट्रस्ट के द्वारा राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव और Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को भी निमंत्रण भेजा गया है। अब श्रीराम का दर्शन करना न करना उनकी मर्जी है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि रथ यात्रा को अयोध्या के लिए रवाना करने के दौरान भाजपा कार्यालय के पास भारी संख्या में लोगों के द्वारा जश्न मनाया गया। भारत और साउथ अफ्रीका के बीच आज खेला जाएगा दूसरा टेस्ट मैच। आज यानी कि 3 जनवरी को भारत और साउथ अफ्रीका के बीच दो मैचों की सीरीज का दूसरा टेस्ट मैच खेला जाने वाला है, जो कि केपटाउन के न्यू लैंड्स ग्राउंड पर खेला जाएगा। बता दें कि इस सीरीज का पहला मुकाबला इंडिया हार गई थी। ऐसे में आज के इस मुकाबले को जीतकर इंडिया सीरीज में बराबरी करना चाहेगी। हालांकि भारतीय टीम को अब तक इस ग्राउंड पर जीत नहीं मिल सकी है।
बता दें कि भारत और साउथ अफ्रीका की टीमें न्यूलैंड्स में अभी तक छह बार टेस्ट में आमने सामने हुई हैं, जहां टीम इंडिया को चार में हार मिली है, वहीं दो टेस्ट ड्रॉ रहे हैं। भारत और साउथ अफ्रीका के बीच टेस्ट मुकाबलों की बात करें दोनों के बीच तैंतालीस मैच खेले गए हैं। इनमें से भारत ने पंद्रह में जीत हासिल की है, जबकि अठारह में उसे हार झेलनी पड़ी है। भारत ने साउथ अफ्रीका में अब तक चौबीस टेस्ट मैच खेले हैं, इसमें से उसे सिर्फ चार में जीत मिली है, जबकि तेरह में हार झेलनी पड़ी है और सात मैच ड्रॉ पर छूटे हैं। भारत यदि केपटाउन टेस्ट में जीत हासिल करता है तो उसकी साउथ अफ्रीका के खिलाफ यह सत्तरवीं विजय होगी। भारत और साउथ अफ्रीका के बीच अब तक एक सौ तिरसठ अंतर्राष्ट्रीय मैच खेले गए हैं, जिसमें से भारत ने उनहत्तर जीते हैं और अस्सी गंवाए हैं। दस मैच ड्रॉ रहे, जबकि चार का नतीजा नहीं निकला। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। रविंद्रनाथ टैगोर ने शांति निकेतन में पौष मेला का उद्घाटन अठारह सौ चौरानवे में किया। शांति निकेतन में ब्रह्मचर्य आश्रम उन्नीस सौ एक में खुला। अलीगढ़ का एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज उन्नीस सौ बीस में अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय में रूपांतरित हुआ। महात्मा गांधी लॉर्ड इरविन से उन्नीस सौ उनतीस में मिले। देश, देश के पहले मौसम विज्ञान रॉकेट मेनका का उन्नीस सौ अड़सठ में प्रक्षेपण हुआ। उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत पाकिस्तान युद्ध शुरू और राष्ट्रपति ने राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की। बारहवें सार्क सम्मेलन में भाग लेने के लिए दो हज़ार चार में प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी इस्लामाबाद पहुंचे। सामाजिक कार्यकर्ता भारत में पहली महिला शिक्षक और मराठी भाषा में पहली महिला कवित्री सावित्री बाई फूले का अठारह सौ इकतीस में जन्म हुआ। एशिया की सबसे पुरानी प्रिंटिंग प्रेस के संस्थापक मुंशी नवल किशोर का उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ में अठारह सौ छत्तीस में जन्म हुआ। प्रख्यात कलाकार नंदलाल बोस का अठारह सौ बयासी में जन्म हुआ। मशहूर स्वतंत्रता सेनानी खुदीराम बोस का अठारह सौ नवासी में जन्म हुआ। ओडिशा के पूर्व मुख्यमंत्री जानकी वल्लभ पटनायक का उन्नीस सौ सत्ताईस में जन्म हुआ। प्रसिद्ध भारतीय राजनेता जसवंत सिंह का उन्नीस सौ अड़तीस में जन्म हुआ। बॉलीवुड अभिनेता संजय खान का उन्नीस सौ इकतालीस में जन्म हुआ। आकाशवाणी व दूरदर्शन की स्वर परिचित एवं मान्यता प्राप्त कलाकार बागेश्री चक्रधर का उन्नीस सौ चौवन में जन्म हुआ। मॉडल बॉलीवुड अभिनेत्री गुल पनाग का उन्नीस सौ सतहत्तर में जन्म हुआ। भारतीय पार्श्व गायक नरेश अय्यर का उन्नीस सौ इक्यासी में जन्म हुआ। भारतीय हॉकी के प्रसिद्ध खिलाड़ियों में से एक जयपाल सिंह का उन्नीस सौ तीन में जन्म हुआ। प्रसिद्ध फिल्म निर्माता निर्देशक चेतन आनंद का उन्नीस सौ पंद्रह में जन्म हुआ। उन्नीस सौ बहत्तर में लेखक व नाटककार मोहन राकेश का निधन हुआ। दो हज़ार दो में भारत के प्रसिद्ध रॉकेट वैज्ञानिक सतीश धवन का निधन हुआ। दो हज़ार पाँच में भारतीय सरकारी अधिकारी जे एन दीक्षित का निधन हुआ। वायरल में आज हम बात करेंगे भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि कथित रूप से भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र आई चार सी द्वारा जारी किए गए एक पत्र के माध्यम से प्राप्तकर्ता पर कई आरोप लगाए जा रहे हैं और पत्र का जवाब देने की भी मांग की जा रही है। पीआईबी ने अभी ट्वीट में आगे लिखा है कि यह पत्र फर्जी है। भारत सरकार के तहत किसी भी संस्था ने ऐसा कोई पत्र नहीं भेजा है।
व्हाट्सएप पर फ्री में नहीं होगा chat backup. WhatsApp Android users को वर्तमान में ये सुविधा देता है कि वे अपनी चैट्स को गूगल ड्राइव में सेव कर सकते हैं, यानी आप मैसेज, फोटो और वीडियो का बैकअप ले सकते हैं। करीब पाँच साल से एंड्रॉइड में चैट बैकअप एक तरह से फ्री है। व्हाट्सएप खुद डेटा को स्टोर करता था। अब एंड्रॉइड यूजर्स को अपना chat backup Google Drive account के स्टोरेज के साथ करना होगा, यानी जितनी आपकी स्टोरेज होगी आप उतना ही बैकअप ले पाएंगे। अगर गूगल ड्राइव की स्टोरेज कम पड़ रही हो तो आपको एडिशनल स्पेस गूगल से खरीदना होगा। व्हाट्सएप अब आपके चैट्स को अपने सर्वर में स्टोर नहीं करेगी। The verge की रिपोर्ट के मुताबिक व्हाट्सएप ने यह अपडेट एंड्रॉइड बीटा वर्जन में रोल आउट कर दिया है और जल्द ही ये आम एंड्रॉइड यूजर्स के लिए भी लाइव हो जाएगा। नए साल में व्यावसायिक पाठ्यक्रमों में लागू होगा चार वर्षीय कोर्स। राज्य के विश्वविद्यालयों में चलने वाले व्यावसायिक पाठ्यक्रम नए सत्र से चार वर्षों का हो जाएगा। इसके लिए तैयारी शुरू कर दी गई है। बता दें कि इस कार्य को करने के लिए कमेटी भी बनाई गई है। मालूम हो कि इस बार रेगुलर कोर्स के साथ ही व्यावसायिक पाठ्यक्रम में भी नामांकन की प्रक्रिया शुरू होगी, जो कि प्रवेश परीक्षा के आधार पर किया जाएगा। लेकिन छात्रों को वोकेशनल और रेगुलर के लिए अलग अलग आवेदन करना होगा। सभी विश्वविद्यालय के पाठ्यक्रम समान होंगे। मालूम हो कि सबसे पहले रेगुलर कोर्स को वर्ष दो हज़ार तेईस में चार साल का किया गया था, लेकिन अब व्यावसायिक कोर्स को भी चार साल का कर दिया गया है। मालूम हो कि व्यावसायिक पाठ्यक्रम चार साल के डिग्री कोर्स में ऑड व इवन सेमेस्टर फॉलो किए जाएंगे। ऐसे में ऑड सेमेस्टर जुलाई से दिसंबर तक चलेगा, तो वहीं इवन सेमेस्टर जनवरी से जून तक चलेगा। मनोज झा ने बताया कब तक ईडी सीबीआई का होगा दुरुपयोग। बीते दिन आरजेडी के सांसद मनोज झा के द्वारा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर केंद्र सरकार पर आरोप लगाया गया। उन्होंने कहा कि ईडी और सीबीआई के लोगों के द्वारा ही इसको लेकर हम लोगों को आगाह किया गया है कि लगातार भारतीय जनता पार्टी के कार्यालय से फाइल ईडी और सीबीआई दफ्तर भेजे जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि Bihar में तेजस्वी यादव, झारखंड में हेमंत सोरेन, पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी और दिल्ली में अरविंद केजरीवाल सहित कई ऐसे विपक्षी नेता हैं। निश्चित तौर पर उन्हें ईडी और सीबीआई का समन जारी हो सकता है या उनके साथ कुछ भी हो सकता है। उन्होंने कहा कि आज दो जनवरी है और आज से लेकर बाईस जनवरी तक भारतीय जनता पार्टी ईडी और सीबीआई के दुरुपयोग करने का एक सूत्री कार्यक्रम चला रखी है। इस बारे में मैं भाजपा के लोगों से प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से आगाह भी कर रहा हूं कि देखिए जो कुछ आप कर रहे हैं या करने वाले हैं वह कहीं से भी उचित नहीं है। Bihar के इस जिले में शिक्षकों के दस्तावेजों की होगी जांच, फर्जी निकलने पर होगी बड़ी कार्रवाई। सरकारी विद्यालयों के लिए शिक्षकों के पहले चरण की नियुक्ति बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा संपन्न हो चुकी है, जिसके तहत आरा जिले के विभिन्न विद्यालयों में दो हज़ार अठारह नए शिक्षकों द्वारा योगदान दिया गया था। राज्य के कई जिलों में फर्जी शिक्षकों की पहचान इन सब के बीच BPSC द्वारा प्रथम चरण के तहत की गई है। इस मामले को लेकर शिक्षा विभाग के सचिव द्वारा पत्र भी जारी किया गया है। इस पत्र में कहा गया है कि कुछ लोगों के द्वारा फर्जी नियुक्ति पत्र बनवाने अथवा फर्जी नाम से विद्यालय में योगदान करने की बात सामने आ रही है। में हाजीपुर समेत अन्य जिले में ऐसे प्रकरण सामने आए हैं जहां चयनित शिक्षकों को दोबारा प्रमाण पत्र के साथ जांच के लिए बुलाया गया था। जब उनकी पहचान की गई तो कई फर्जी शिक्षक मिले। इन मामलों को देखते हुए BPSC द्वारा निर्णय लिया गया है कि प्रथम चरण के तहत नियुक्त सभी शिक्षकों और अध्यापकों के सभी प्रमाण पत्रों की दोबारा जांच जनवरी माह में की जाएगी।
हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उसके जवाब बताएंगे जो कि BPSC, Bihar पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में किसने गांधीनगर में एनसीडीएफआई के नए कार्यालय भवन की आधारशिला रखी है? Option A Amit Shah, option B PM Modi, option C Nitish Kumar, option D Smriti Irani. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए अमित शाह। अगला सवाल, हाल ही में कौन सा देश विश्व स्तर पर दूसरा सबसे बड़ा इस्पात उत्पादक बन गया है? Option A Saudi Arab, option B Kuwait, option C Bharat, option D Japan. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी भारत। अगला सवाल, हाल ही में व्यापार समझौते के बाद ऑस्ट्रेलिया देश में भारत के निर्यात में कितनी प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है? ऑप्शन ए सोलह प्रतिशत, ऑप्शन बी चौदह प्रतिशत, ऑप्शन सी बारह प्रतिशत, ऑप्शन डी दस प्रतिशत। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी चौदह प्रतिशत। अगला सवाल, patna के कैंप जेल में सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान निम्न में से किन की मृत्यु हुई थी? Option A Kanchan Mehta, option B Beacon Mehta, option C Saryu Singh, option D उपरोक्त सभी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। अगला सवाल, Bihar छात्र सम्मेलन 17 से 18 अक्टूबर वर्ष 1931 को निम्न में से कहां हुए थे? Option A Patna, option B Gaya, option C Ara, option D Motihari. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी आरा। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है मोहम्मद इरफान, अरशद अंसारी, गोनर शर्मा, नुन्नू गोलू कुमार, विवेक मिश्रा, राजीव कुमार, अतीक खान, सदुल्लाह पलवी, अनवर करीम खान, वेद प्रकाश सिंह, राजकिशोर महतो, अंजुम खातून, ब्रजेंद्र सिंह, सुनील कुमार मंडल, मोहम्मद शकीर हुसैन। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार आज भारत और साउथ अफ्रीका के बीच खेले जाने वाले सीरीज के दूसरे मुकाबले में किसका पलड़ा भारी है और क्यों? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।